भाई हम भी ट्रिपल एच जैसे ही है, मतलब ट्रिपल एच ने रिसेंटली बताया कि उसे खुद को नहीं पता है कि रॉ कितनी लंबे होने वाली है जब वो netflix पे जाएगी। तो अबे तुम्हारी कंपनी है, तुम्हें कुछ तो पता होगा, तीन महीने के बाद रॉ netflix पे ही जाने वाली है। इनका तो फिर भी ठीक है, बेचारे इंडिया वाले अलग ही परेशान है हम लोग कि भाई सोनी लिव पे आएगी या किधर आने वाली है, क्योंकि सोनी लिव पे तो बहुत इश्यूज आ रहे हैं, तो ऐसे में netflix पे आएगी तो ज़्यादा अच्छा है। बट मैं ये सोच रहा हूँ क्या netflix पे आएगी, क्योंकि इंडिया में क्या इतने ज़्यादा netflix के कस्टमर्स हैं, स्पेशली जिसको टारगेट करती है wwe, वो netflix का सब्सक्रिप्शन लगवाने वाले हैं। लड़ते रहो भाई, हम तो पायरेटेड देख के खुश हैं। <laughs> तो क्या ऐसे मैं चैंपियंस ऑफ the world, मैं हूं three D x Chetan. सबसे पहले तो एक ऐसी चीज जो कि मैसिव एंड मोन्यूमेंटल हो सकती है कल के रॉ के एपिसोड में, जहां पर हमें Sami Zayn world heavyweight championship जीतते देखने को मिल सकता है। यार देखो, Sami Zayn versus Gunther is a match जो कि एब्सोल्युटली बहुत अच्छे तरीके से स्टार्टिंग से बिल्ड हो रहा है, जब इनके बीच हमने इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल के लिए भी मैच देखा था रेसलमेनिया फोर्टी में। अब सोचो Sami zayn अगर उसको दोबारा से रिक्रिएट कर दे और फाइनली अपनी पहली वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत जाए on an episode of Monday Night Raw, इसमें भी काफी लोग रोने आ जाएंगे कि भाई ऐसा कैसे हो गया, रॉ स्मैकडाउन में क्यों हो रहा है, क्या हुआ रॉ स्मैकडाउन। भाई नहीं, ऐसा हो सकता है, ये wwe है, इनको पता नहीं क्यों लगता है फॉर सम रीजन कि अगर किसी का लंबा रेन टूटना चाहिए तो रेसलमेनिया में टूटना चाहिए, अगर कोई टाइटल चेंज होनी चाहिए तो पेपर व्यू में होनी चाहिए। अब उसके अलावा भी तो चल रहे हैं शो, रॉ स्मैकडाउन में पहले नहीं होते थे क्या टाइटल चेंज? हे भगवान, एक तो एक तो लोगों को बहुत वो टेम्पलेट की आदत पड़ गई है कि ये ये चीज़ें हो रखी है ना, तो मुझे इसी इसी फॉर्मेट में चीज़ें देते रहो। भाई नहीं, ट्रिपल एच प्लीज़ इनकी बातें तो बिल्कुल भी मत सुनना, जो तुम्हें अच्छा लगे तुम उस हिसाब से करते रहो। इनको तो आदत पड़ गई कि अच्छा ऐसा ऐसा हो रहा है, ठीक है तो फिर ऐसा ऐसा होना चाहिए, नहीं हो रहा तो फिर तो बेकार है, तो फिर तो बेकार है, क्या यार कुछ भी। अगर Sami zayn जीतता है ना, ऑब्वियसली वो बहुत बड़ा क्राउड का रिएक्शन आएगा, but the reason I am having this feeling, I am not saying कि जीत ही जाएगा, I am saying कि मेरे को फीलिंग इसीलिए आ रही है just because Gunther versus Goldberg, इन्होंने जो टीज किया है ना चैंपियनशिप के लिए तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि चैंपियन वर्सेस चैंपियन है। अनलेस goldberg जाके कोडी को हरा दे तो फिर goldberg वर्सेस गंथर हो सकता है, बट अगर goldberg वर्सेस गंथर कराना है तो Sami zayn का यहाँ पे टाइटल रेन स्टार्ट होना जरूरी है। और ऊपर से सबसे पहली बात तो यार जरूरी नहीं कि गंथर का टाइटल रेन लंबा हो और एक ही बार में लंबा हो, दोबारा से जीत सकता है गंथर, है ना। जरूरी थोड़ी है कि भाई एक बंदा अगर चैंपियनशिप रेन ले रहा है तो भाई लंबा ठाड़ा ही लेता रहे हर बार, नहीं है ना, टाइटल चेंजेस भी होने चाहिए, wwe है ये। ऊपर से कुछ भी कहो यार, Sami zayn Kevin Owens वो बंदे हैं जिनका लाइक ड्यू है वर्ल्ड चैंपियनशिप जीतना, ड्यू है केविन ओवेंस का स्पेशली, क्योंकि लाइक सॉरी Sami zayn का स्पेशली क्योंकि उसने तो एक बार भी नहीं जीता है। केविन ओवेंस ने तो फिर भी यूनिवर्सल टाइटल जीत रखी है, बट Sami zayn भाई उसका तो पूरा अकाल पड़ रखा है यार। अभी अभी मैंने बहुत पूरा बड़ा रैंट लिया, ये जो रिसेंटली ट्रिपल एच को किसी ने बोला था ना कि wwe के अंदर ब्लैक्स की रिप्रेजेंटेशन उतनी है, तो उस पर मैंने बहुत लंबा चौड़ा रैंट किया। मेरे को रियलाइज़ हुआ कि बकवास है, क्योंकि जितना बकवास है क्वेश्चन था उतना ही फिर फालतू का मेरा रैंट आया, तो उसकी ज़रूरत नहीं, तो उसको मैं काट रहा हूँ।
और ट्रिपल एच ने बहुत अच्छे से जवाब दिया। मैं होता मैं तो थूथड़ी तोड़ देता रिपोर्टर की। But anyways crown jewel championship की बात करते काफ़ी लोग कह रहे हैं कि this could have been an email, not gonna lie, don't don't nobody give a fuck. भाई मेरे को ना ऑनेस्टली ऐसा लगता है कि कह तो रहे हैं लोग कि इसके बारे में फिक्र नहीं हो, होनी होगी लोगों को, हो सकता है हो सकता है क्योंकि ये एनुअल चीज़ होने वाली है, साल में एक बार आने वाली है, एंड हो सकता है कि इसी की वजह से शायद ये ज़्यादा मेमोरेबल भी हो जाए, है ना, अगर ये हर साल होने वाली, जैसे कि किंग ऑफ the ring की तरह, क्योंकि किंग ऑफ the ring क्या था, वो भी तो ऐसे ही शुरू हुआ था, तो क्या पता crown jewel वाली चीज़ भी कुछ इसी तरीके से स्टार्ट हो जाए। You never know, anything can happen. ऊपर से मेरे को तुम ये मत बोलो कि इन इस इस टाइटल के लिए तुम ये चीज़ें बोल रहे हो and then you expect women's की mid card title and expect हाँ मज़ा आ रहा है मज़ा आ रहा है, वुमेन्स की मिड कार्ड टाइटल में तुम्हें मज़ा आने वाला है हैं? अब जिसके नाम में मिड हो तुम उसमें कैसे इंटरेस्ट ढूंढ सकते हो यार, हैं? उनकी वर्ल्ड टाइटल वाली राइवलरी तो इतनी घसिया पटिया चल रही है, तुम्हें लग रहा है कि तुम मिड कार्ड टाइटल राइवलरी में, हाँ जस्ट because सबको अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। एक काम करो, दो तीन बंदे रखो जिनके पास टाइटल नहीं है, जैसे roman reigns हो गया, cody rhodes हो गया, जॉन सीना हो गया, ये सब हो गए, बाकी सबको टाइटल दे दो, फिर हमें पता चल जाएगा कि एक्चुअली में इज्जत करनी किसकी है, है ना, जिनके पास टाइटल नहीं है उनकी करनी है। ओके हाँ ये ज़्यादा सही रहेगा। तुम तुम अपना डिजर्व वाला ना देते रहो सबको, काम धाम को जानो, डिजर्विंग डिजर्विंग डिजर्विंग। अच्छा इस टाइटल के बारे में मैं एक चीज़ सोच रहा था कि यार इस टाइटल का ये मतलब है कि कौन बेस्ट चैंपियन है, है ना, इस तरीके से, क्योंकि चैंपियन वर्सेस चैंपियन होगा। पर इसका ये भी तो मतलब है कि साल में किसी एक पॉइंट पे वो चैंपियन लड़ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर पूरे साल roman reigns चैंपियन रहा, लेकिन इस वाले मैच से पहले cody rhodes चैंपियन बन गया, तो अब cody rhodes लड़ रहा है for the best champion, but ultimately पूरे साल तो roman reigns चैंपियन था, तो फिर ये चीज़ें सूट नहीं करती। तो इसीलिए मेरे को लगता है इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा फ्लॉड है, but at the same time Saudi Arabia जब पैसा देता है तो फिर ये सब चीज़ें नहीं देखते। किसी ने Randy Orton को ट्वीट कर दिया था कल वो केविन ओवेंस वाले इंसिडेंट के बाद कि हेलो सर, मुझे नहीं पता कि तुम्हें पता है या नहीं, लेकिन जो तुम्हारे बडीज़ हैं वो पार्किंग लॉट में लड़ाई कर रहे हैं, तो अगर कुछ कर सको तो कर लो, have a good evening. तो Randy Orton ने उस पर ताली मार के हंसने वाली इमोजी डाल दी। <laughs> ये क्या है रिप्लाई भाई, कुछ कुछ तो बताओ, मतलब why are you laughing? क्या हमारा ही पोपट हो गया कि केविन ओवेंस ने कुछ मजाक वजाक किया क्या? भाई मैं कसम से कह रहा हूँ, अगर wwe के अंदर सही में दम होता ना तो वो यही करते कि केविन ओवेंस आता और वो उस चीज़ को एक्नॉलेज ही नहीं करता, है ना, एज if कि ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं है, क्योंकि wwe ने थोड़ी रिकॉर्ड करा है, wwe ने थोड़ी डाला है, तो फैन की तरफ से फुटेज आई है। तो ऐसे में ये बहुत अच्छा पुल कर सकते थे केविन ओवेंस वाला सीन कि यार ये तो किसी को नहीं पता चला, बट सिर्फ cody rhodes को पता है। ओ क्या क्रेजी होता, बट ट्रिपल एच ने इसके बारे में ट्वीट डाल दिया तो पूरा तहस नहस हो गया। अच्छा एक ट्वीट आता है पाँच साल पहले, यानी कि पाँच साल पहले देखने को मिला था हमें ये beautiful masterpiece the red looking आई ब्लाइंडनेस देने वाला Seth Rollins versus Bray Wyatt का hell in a cell match, एक ऐसा मैच जिसके पाँच साल बाद हमें देखने को मिला एक्चुअली में greatest hell in a cell match. तो ये तो भाई आयरनी हो रही है जी, आयरनी जैसे कल मेरे साथ हुई थी आयरनी। कल मैं बता रहा था माइकल कोल के फंबल के बारे में, उसके तुरंत एक लाइन के बाद मेरी फंबल हो गया था। बट खैर इस हेल इन अ सेल के बारे में बहुत चीज़ें बात करने को, जैसे कि सबसे पहले तो ryback ने शॉट ले लिया Drew McIntyre वाले फोटो पे, उसने लिख के बोला, जिसमें Drew McIntyre का ऊपर एक टाँके दिख रहे हैं, उसने बोला कि मैंने कभी किसी के साथ ऐसा नहीं किया या इतना क्लोज किसी अपोनेंट के साथ नहीं किया। I would say कि जिसने भी ये किया है वो बियॉन्ड रेकलेस है और वेरी डेंजरस है। किसी को अगर cm punk को ryback की बीफ के बारे में नहीं पता तो वही, क्योंकि cm punk को लगता है, मतलब cm punk को लगता है क्या, cm punk को बिल्कुल सही लगता है कि ryback जो है डेंजरस सुपरस्टार है, उसके साथ अगर लड़ रहे हो तो चांसेस है कि तुम इंजर्ड हो जाओगे। तो ryback ने वही शॉट्स लिए हैं। भाई ryback जैसा बंदा, जैसा वो माइक पे है ना, माइक पे मतलब सोशल मीडिया पे जो बातें करता है, वो परफेक्ट कैंडिडेट है कोई भी सुपरस्टार बनने के लिए। लाइक उसको परवाह नहीं है किसी चीज़ की भी, वो बिल्कुल कैरेक्टर में रह के बात करता है। I would say कि यार मैं शायद से ryback को देखना चाहूँगा। लाइक लोग कहते हैं ना एल्बर्टो डेल रियो, मैं कहूँगा एल्बर्टो डेल रियो से ज़्यादा शायद से मैं ryback को प्रेफर करूँगा। Ryback मास ऑडियंस को भी अट्रैक्ट करेगा और ऐसी वाली ऑडियंस को भी जिन्हें ये सब पागलपंती पसंद है। Drew McIntyre versus C M Punk एक ऐसा मैच बना जो कि मैच ऑफ the year का कंटेंडर में भी कहा जा रहा है। नाइन पॉइंट थ्री सेवन की उसकी केज मैच रेटिंग है इस समय पर, और इस समय पर नंबर वन रैंक पे चल रहा है पूरे साल जो wwe के मैचेस हुए हैं, और नंबर ट्वेंटी टू पे चल रहा है like all time W W E matches की लिस्ट में। अगेन ये केज मैच की लिस्ट है, केज मैच की रेटिंग मतलब हज़ार दो हज़ार बंदे रैंक कर रहे हैं उसको, तो उसके बेस पे कुछ भी कहना तो बेकार ही है। With that being said, absolutely Punk versus Drew McIntyre का कमाल का मैच था, बट अगर मैं केज मैच की रेटिंग पे अपना ओपिनियन बनाऊंगा तो फिर मेरे को बहुत सारे ओपिनियन चेंज भी करने पड़ेंगे, क्योंकि बहुत जगह उसने wwe के बहुत सारे मैचेस को कम रेटिंग भी दी है। तो मेरे को नहीं लगता कि शायद से मैं इससे कोई भी ओपिनियन निकालना चाहूँगा। इससे मैं सिर्फ इतना निष्कर्ष निकाल सकता हूँ कि ये वाला ऐसा मैच जो कि कैजुअल्स के साथ साथ ऐसी ऑल एलीट wrestling वाली हार्डकोर फैन बेस होते हैं ना, रिकोशे और ऑस्प्रे के मैच को पसंद करने वाले, उनको भी अट्रैक्ट किया। Drew McIntyre ने अपना भाई ग्रूसम दिखाई है अपनी, जो टाँके लगे थे ना, सोलह टाँके हैं भाई लेजिट, जो उसने टूल बॉक्स मारा ना cm punk के, उसकी वजह से सही में Drew McIntyre का सिर खुल गया। सोलह टाँके आए हैं भाई। और फिर बैक स्टेज से प्रोमो आता है जिसमें एफ बॉम्ब्स ड्रॉप कर रहा है Drew McIntyre, और wwe ने वो सेंसर भी नहीं किया है, वो लिटरली उसने सुनाए हैं, है ना। तो ट्रिपल एच को पता है भाई हम netflix पे तो जा रही है, तो एफ बॉम्ब्स तो कुछ भी नहीं है, एफ तो पूरा दिखाई देंगे हम, तो ये तो सेंसर करने की बात हो रही है। और इससे बड़ी बात, सबसे बेस्ट चीज़ मेरे को पता चली ना इस वाले मैच से, वो ये कि इस मैच को प्रोड्यूस किसने किया था। इस मैच को प्रोड्यूस करने वाला और कोई नहीं बल्कि अपना the monster abyss.
Yes, हमारे बचपन का मॉन्स्टर टी एन ए legend Abyss ने इस मैच को प्रोड्यूस किया था, तो ऑब्वियसली इतना खूंखार मैच तो हमें एक्सपेक्टेड ही था। अगर ये मेरे को पहले पता होता तो मैं और भी ज़्यादा बेट करने वाला था कि भाई ये मैच तो तगड़ा ही होने वाला है। रिया रिप्ली ने रिसेंटली बोला कि वो लिव मॉर्गन के साथ फ्यूड नहीं करना चाहती, कंटिन्यू कंटिन्यू नहीं करना चाहती रेसलमेनिया तक, और कहा कि वो बियांका बेलेयर को रेसलमेनिया में फेस करना चाहती है। ये तो बेइज्जती है यार, कुछ भी, ये किसी भी एंगल से आप देख ले, ये तो लिव मॉर्गन की बेइज्जती है। ऑनेस्टली बताऊँ, मैं रिया रिप्ली की जगह होता मैं भी यही बोलता। जस्ट भाई लिव मॉर्गन का जितना भी अभी चल रहा है ना, वो सही मैं बता रहा हूँ, इस डोमिनिक मिस्टीरियो वाली राइवलरी की वजह से ही चल रहा है, वरना ये बहुत जल्दी फीका पड़ने वाला था। बट थैंकफुली अपना डोमिनिक मिस्टीरियो ने बचाया लिव मॉर्गन का करियर। और रकेल रॉड्रिगेज तो पता नहीं क्या ही है, Raquel Rodriguez versus Liv Morgan obviously मेरे को लग रहा है एक रेसलमेनिया मैच ये प्लान कर रहे होंगे यहाँ से। But Rhea Ripley versus Bianca Belair seems like finally finally W W E को इसको रेसलमेनिया के लिए ट्रिगर कर देना चाहिए। ओ भाई ये किसी ने कंपेयर करी है ब्रेट हार्ट और ऑस्टिन वाला match and then this C M Punk versus Drew McIntyre का मैच। शार्प शूटर में दोनों ने फंसा रखा है। cm punk का फेवरेट सुपरस्टार्स में से एक है Bret Hart, and Drew McIntyre bloody mess, Stone Cold Steve Austin bloody mess. I can't believe कि फाइनली एक लेजिट कंपैरिजन वाली फोटोज को मैं साइड बाय साइड देख रहा हूँ, क्योंकि आज से दो तीन साल पहले इतना बेकार टाइम हुआ था जब ब्रेट हार्ट और ऑस्टिन वाली इमेज के साथ उन्होंने ए ई डब्ल्यू के Jon Moxley versus Wheeler Yuta को कंपेयर किया था। उन्होंने व्हीलर यूटा को next Stone Cold Steve Austin बता दिया था। मैं तो बस इसके आगे कुछ नहीं बोल रहा, इसके आगे तो मेरी ही जुबान टूट जाएगी अगर मैंने कुछ ऐसा बोला तो। बताओ यार, व्हीलर यूटा और जॉन मॉक्सली को ऑस्टिन वर्सेस ब्रेट हार्ट बोल रहे हैं। हाँ भाई बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया भाई, रेसलमेनिया वर्दी था पूरा। एनीवेज सोलो सिकोआ की भाई, सोलो सिकोआ ने टीज ही कर दिया, टीज कर दिया, रिवील ही कर दिया। The rock की जो रिटर्न हुई थी ना, तो हमें तो ऐसा लगा कि यार ये सोलो सिकोआ अब ये सीन से बाहर है। टिकटॉक पे वीडियो आती है, उसमें सोलो सिकोआ जब रॉक की रिटर्न हो, हो, हो चुकी होती है तो सोलो सिकोआ जेकब फाटू के कान में बोलता है पार्ट ऑफ the plan. ओ भाई हो रहा है, it is happening, it is happening. The Rock, Jacob Fatu, Tama Tonga and Tanga Loa, और maybe Solo Sikoa, I don't know, पांच या चार इनमें से जो भी लेना है। And then O G Bloodline, oh shit, ये फाइव वन फाइव करने वाले हैं, क्योंकि आपके पास फिर शायद से cody rhodes ही ले लेंगे। ओ भाई क्रेजी यार, survivor series तगड़ा होने वाला है। मैं मान गया, इसने जो पार्ट ऑफ the plan बोला है ना, मेरे को यहीं से लगने लग गया है that survivor series में ये कर रहे हैं O G Bloodline versus that Bloodline. और bad blood के अंदर जे उसो भी था, जे उसो वहां पर क्राउड में जाके यीट कर रहा है, वहां पर इनके भाइयों की लड़ाई चल रही है, रॉक उधर से आ रहा है, roman reigns उधर है, जेकब फाटू इधर है, सोलो सिकोआ इधर है, जे उसो अपनी ही क्राउड में यीट करे।
ये सही है भाई। और उससे भी ज़्यादा फनी होता जब रिया रिप्ले भी वहीं पे होती तो। एंड फाइनली किसी ने ये ये बहुत अच्छा लिखा कि ऑफिशियल फाइनल कार्ड जो था पांच मैचेस का bad blood का, तो किसी ने उस पर ट्वीट लिखा कि starting to think we might need brand exclusive P P Vs back. ये सुनने में बहुत अच्छा, भाई ऑनेस्टली बताऊं ब्रांड एक्सक्लूसिव पीपीवी से ना मेरा टेस्ट थोड़ा ख़राब हो चुका है, क्योंकि जो हमने देखा था लास्ट टाइम कब हुआ था, दो हज़ार अठारह उन्नीस में भी देखने को मिला था ना हमें, तो उस टाइम पे टेस्ट थोड़ा ख़राब हो गया था। But at the same time अगर मैं ये सोचूं कि उस टाइम की तो wwe बेकार थी, अब की जो wwe है, मैं सही में बता रहा हूँ, wwe एक पेपर व्यू से, एक शो से पांच मैचेस तो निकाल ही सकती है। अब मेरे को कह ही नहीं सकते कि आप रॉ से पांच मैचेस, अभी मैं निकाल के दिखा दूंगा रॉ से। देखो आप गुंथर वर्सेस Sami zayn का डाल सकते थे, है ना, आप लिव मॉर्गन वाला मैच डल गया, आपका Damian Priest versus Finn Balor वाला मैच डल गया, Drew McIntyre versus C M Punk भी वहीं का ही है, फिर अपना टैग टीम चैंपियनशिप भी डल सकती है इसमें, आपका ब्रॉन ब्रीकर वाला मैच भी डल सकता है, कुछ भी पॉसिबिलिटीज है भाई। तो सोचो, I feel like कि रोस्टर तगड़ा है, मैचेस की क्वालिटी बढ़िया है। I might agree कि शायद से wwe को एक कर देना चाहिए, बट बहुत मुश्किल है, क्योंकि अब तो ये इंटरनेशनल शोज करते हैं, तो इनको अगर महीने में एक पेपर भी, भी अच्छा इन्होंने दे दिया तो इनके लिए तो बल्ले बल्ले है, इनको उतना ज़रूरत नहीं है। मैं शायद से इस कॉन्सेप्ट पे ज़्यादा स्टिक करूंगा कि आप पेपर व्यू से पहले की रॉ स्मैकडाउन को भी पेपर व्यू टाइप बना दो कि उसमें भी चैंपियनशिप मैच देखने को मिल रहा है, जो bad blood में नहीं लड़ पाया जो वो रॉ स्मैकडाउन में लड़ लेगा। I think मैं उसकी तरफ ज़्यादा जाना चाहूँगा rather than having a pressure कि यार अब तो हमारा पेपर व्यू आ रहा है, अब तो कुछ ना कुछ तो डालना ही पड़ेगा। उससे अच्छा है आप रॉ स्मैकडाउन को स्टैक बनाने की कोशिश कर दो, वो ज़्यादा बेस्ट है। So yeah that's my opinion. Comments में अपने थॉट्स लिख के बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।